सो एले दोस्तो स्वागत आपके एक और नए वीडियो पे दोस्तो बहुत सारे भाई लोगें के कमेंट्स आते हैं कि इसू भाई हम ग्रो एप्लिकेशन के तुरू ओप्सन टेडिंग करना चाहते हैं लेकिन हमारा जो भी ओप्सन टेडिंग है वो एनेबल नहीं हो रहा है हम यहाँ पे ओप्सन टेडिंग नहीं कर पा रहे हैं तो दोस्तो इस वीडियो में आप लाश्टक बने रहा है अगर आप बेगना रहा तो यह वीडियो आपके लिए बहुत यूजपोल होने वाली है क्योंकि दोस्तो इस वीडियो में मैंने आपको पूरा प्रोसिस बताया ह अच्छे से आपको समझाया है बेसिक लेवल पे खैंपी दोस्तो मैं बेसिक लेवल पे वीडियो बनाता हूं और बेसिक लेवल पे ही बताता हूं कि आपने इंटेडे टेडिंग कैसे करना है और यहाँ पे ओप्सन टेडिंग कैसे करना है हमारे इस चैनल पे आपको बहु आपसे एक रिक्वेस्ट रहेगी यह वीडियो अगर अच्छे लिग तो वीडियो को लाइक जिरूर करना चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब कर लेना इस तरह की वीडियो आगे भी आपको मिलते रहेगे तो वीडियो को सुरू करते हूं चलते अपने मोबाइल की स्क्रीन पर लेकिन दोस्तों मोबाइल की स्क्रीन पर जाने से पहले मैं सिर्फ यहाँ पर एक चीज बदाना चाहूंगा अगर यहाँ पर आप ऑप्शन ट्रेडिंग करते हैं तो आपने सबसे पहले ऑप्शन ट्रेडिंग करने के लिए उसको एक्टिवेट करना होते है क्योंकि द इंकम प्रूप देना होता है जो दोस्तों यहाँ पर आपको चार-पांच ओप्शन मिल जाते हैं ठीक है दोस्तों तो आप यहाँ पर देख रहें स्क्रीन पर तो इस तरह के आपको ओप्शन मिलेंगे तो यहाँ पर आपको इन में से एक को स्लेट करना होता है और यहाँ आपने अपना income proof send करना होता है जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं आपको bank statement का option मिला हुआ है और यहाँ पे आपको मिला हुआ है sales slip का option 2, 3, 4 option आपको और मिले हुए तो इनमें से आप select करिए और यहाँ पे जो भी आपका income proof है जो भी आप यहाँ पे income कर रहे हैं जैसे आप यहाँ पे bank statement को ले लीजिए यहाँ पे आपको last 6 month की bank की statement को upload करना होता है bank की statement मतलब यहाँ पे जो भी आप transaction करते हैं जो भी last 6 महिने में आपने यहाँ पे transaction की है वो आपने यहाँ पे submit करनी है जो भी यहाँ पे आपने last six month में लें दिन किया है वो आपने यहाँ पे इसे नहीं निकालना है आपने पूरी एक statement निकालनी है अपने bank में जाना है वहाँ पे आप बोल सकते हैं कि मुझे अपने bank की statement निकालनी है last six month की तो वहाँ पे आप last 6 मन्त के अपनी bank की statement निकाल गए यहाँ पे upload कर सकते हैं यह फिर आपका जो भी bank है उसके एक official application होती है जिसके तुरू आप net banking का use कर सकते हैं तो आप वहाँ पे भी जाके अपनी bank statement को online निकाल सकते हैं और यहाँ पे submit कर सकते हैं उसके 2-3 दिन के बाद आपका जो भी यहाँ पे F&O segment है जो भी आपका यहाँ पे F&O trading है वो यहाँ पे आपका start हो जाएगा तो फिर आप यहाँ पे easily future and option trading कर पाएंगे तो उसके बाद आपका यहाँ पे option मिल जाता है आपके application में तो यहाँ पे आप easily trading कर पाएंगे ठीक है अगर आपको नहीं पता किस तरह से हमने यहाँ पे बैंक की statement को upload करना है कैसे हमने यहाँ पे इसको activate करना है तो यह वीडियो आप यहाँ पे screen पे देख रहे हैं और grow application पे हमने अपना account ओलेडी बनाया हुआ है FNU segment को ओलेडी activate किया हुआ है हम इसको यहाँ पे open करेंगे अगर इस application का link आपको चाहिए तो discussion मिल जाएगा वहाँ पे जाके आप इस पे अपना account बना सकते है आपको वीडियो भी मिल जाएगी मैंने आपको बताया FNU segment को आपने case से activate करना है तो वह वीडियो आप जाके देख सकते है इस वीडियो को देखने के बाद ठीक है दोस्तों तो हम इस application को open करेंगे तो जैसे हम इस application को open करते हैं तो हमारे सामने यहाँ पे इस तरह का option आजाता है आप यहाँ पे देख सकते है ओपर हमें यहाँ पे option मिल जाता है nifty 50 और यहाँ पे bank nifty ठीक है दोस्तों तो यह option हमारे सामने आ जाते है nifty 50 bank nifty दोस्तों अगर हम यहाँ पे future and option में trade करते हैं तो सबसे पहले दोस्तों हमें यहाँ पे देखना होगा यह market को ठीक है nifty 50 के market हो गई और bank nifty के market हो गई और भी हमें कई index मिल जाते है जैसे sensex हो गया फिनिप्टी हो गया midcap nifty हो गया तो यह सारे हमें index यहाँ पे मिल जाते है all index के option पे आप क्लिक करेंगे यह सारे index आपको मिल जाएंगे जिनमें आप यहाँ पे option ट्रेडिंग कर सकते है दोस्तो अगर आप beginner है तो मैं यहाँ पे आपको बदादू nifty 50 आप यहाँ पे देख रहे है nifty 50 में सारे इंडिया की जो 50 company है वो सारी इसमें आ जाते है जो यहाँ पे आज अच्छा perform कर रहे है यहाँ पे आप Bank Nifty देखते है बैक Nifty में 12 तरह इंडिया के जो यहाँ पे अच्छा perform कर रहे है मतलब आज जो बड़े bank कैसी में आ जाते है बैंक निपờ बैक Nifty में और Nifty 50 में 50 company है सबसे बड़े इंडिया के वो सारी निपटी 50 में आती है ठीक है दुस्तों, यहाँ पे दुस्तों आप नीचे देख रहे हैं, उप्सन मिला हुए आपको most bought on grow, अगर आप यहाँ पे grow application को open करते तो यह इस तरह का उप्सन आपके सामने आ जाते है, यहाँ पे मतलब की जो भी यहाँ पे share है, जो भी यहाँ पे stock है, सबसे जादा आज buy हो रहे हैं, मतलब लोगों ने buy किये हैं, वो सारे आपको यहाँ पे मिल जाते हैं, इसके बाद नीचे आपको यहाँ पे option मिल जाते हैं, आप देख रहे हैं, product and tools ठीक है, product and tools में आपको कई option देखने को मिल जाते हैं, हम थोड़ा से इसको ऊपर करेंगे, यहाँ पे आपक पिर हुई है भी रेसेंट ली तो सारी आई प्यू में आ जाती है ओल स्टोक जो भी यहां पर सारी कंपनिया लिस्टिड है वो सारे स्टोक आपके सामने यहां पर आ जाते हैं इवेंट्स जो भी यहां पर इवेंट्स होने वाले हो सारे आपको यहां पर देखने को मिल जाए और इसको हमें अ करना होता है नीचे हमें एक और उप्षन देखने का मिल जाता है यहां पे ठीकर गैणर से लोगकर यो यहां जो पर generals मैं अफ़ हें आजाती है ठीक है तो यहां पर इस तरह से देख सकते और नीचे आपको इहां पर एक और और पत्पनी आजाती है, mid cap होता है, मतलब mid में वो सारी company आ जाती है, जो medium है और यहाँ पर small में वो company आजाती है, जो small company है, ठीक है दोस्तों, तो अब हमें यहाँ पर क्या करना होता है, हमें जाना होता है, यहाँ पर F&O उप्शन पर ठीक है, अगर हम यहाँ पर future and option में trade करना चाहते हैं, तो हमें जाना होगा, यहाँ पर F&O के section पर ठीक है, यहाँ पर हम जैसी click करेंगे, तो हमारे सामने यहाँ पर इस तरह का option आ जाएगा, अगर हमने इसको activate किया हुआ है, यहाँ पर इस तरह का option आ जाएगा, हमें यहाँ पर 2 option मिल जाएंगे, यहाँ पर आप देख रहें, यहाँ पर nifty 50 और यहाँ पर bank nifty ठीक है दोनों इंडेक्स हमारे सामने यहाँ पर आ जाते हैं तो यहाँ पर आप देखरें index option यहाँ पर आप देख सकते हमें कुछ option भी इसमें दिये हुए ठीक है अगर यह activate नहीं है तो आपको यहाँ पर option मिल जाएगा अब यहाँ पर किया करना हो गए दोस्तो अगर हम यहाँ पर nifty 50 में trade करना चाते है या फिर bank nifty में trade करना चाते है तो हम किसी एक को यहाँ पर سलेक्ट करना होगा दोनों में से ठीक है तो तब हम यहाँ पिंड़ेगल करेंगे। किसी भी उप्षिभू पर आका करेंगे। तो हम यहाँ पर निप्टिकों स्नेट करेंगे। क्यांकि बैंक निप्टिक में अगर आप जाते तो यहाँ पे मार्किट बहुत ही जाद रहता है वोगत मैंक्वे TO ज्यादा तो इसलिए यहां पे आपको जल्दी से लोस देखने को मिलता है और जल्दी से यहां पे profit भी हो जाता है और दोस्तों मैं आपको यहां पे बता दूँ आप अगर यहां पे पैसे लगाते हैं आपके पैसे यहां पर डूब भी सकते हैं और आपको यहां पर profit भी होता है ठीक है अगर दोस्तों आप यहां पर beginner है तो आप यहां पर कम से कम capital का यूज करिए सीखने के लिए जैसे आपके पास यहां पर 500 रुपे है 1000 रुपे है 2000 रुपे है तो वेसे आप यहां पर ट्रेड करेंगे ज्यादे capital का आपने यूज नहीं करना है तो यहां पर आप सीखेंगे देरे देरे सीखें उसके बाद आप यहां पर profitable भी बन जाएंगे अगर आपको 50 का जो भी यहां पर option chain है वो हमारे सामने open हो चुका है यहां पर हमें option मिल जाते है एक्सपैरी date के यहां पर आप देख सकते हैं यह में date के option मिल जाते है अब जो भी हमारा next expiry आएगा वो आएगा एक फरवरी को इसके बाद 8 फरवरी को इसके बाद 15 फरवरी को फिर 22 जो भी यहां पर expiry पर premium का rate है आप यहां पर देख रहे चार सो तितालीस है अगर इसको हम यहां पर 8 फरवरी पे करेंगे तो यहां पर 394 रुपे कुछ पैसे मिल जाएगा अगर हम यहां पर एक फरवरी पे करेंगे फिर 310 रुपे का यहां पर हमें यह premium मिल जाएगा आपको ज्यादा टाइम चाहिए उतना ही प्रेमियम आपको यहाँ पे ज्यादे देखने को मिल जाएगा ठीक है तो उसके साफ से आप यहाँ पे ट्रेड ले सकते हैं तो अब हमें यहाँ पर क्या करना है और भी हमें ओप्सन यहाँ पर देखने को मिलते हैं अब हमें यहाँ में divide हो गया यह put वाला option हमें मिल जाता है इधर और यहां पर कोल वाला इधर मिल जाता ठीक है इनके क्या मतलब होते हैं दोस्तों अगर आपको नहीं पता हम call option को कब buy करते हैं, call option को तब हम buy करेंगे अगर market यहां पे बुली से है, ठीक है, market उपर जा रहा है, तो तब हम यहां पे call option को select करके, इसमें आप ट्रेड करेंगे, ठीक है, यह वाले option हम यहां पे buy करेंगे, अगर market bears है, market नीचे जा रहा है, तो तब हम यहां पे put वाले option में trade करेंगे, put com select करेंगे, ठीक है, अगर दोस्तो तो market नीचे जाता है, तो तब भी आप trade कर सकते हैं, market उपर जाता है, तो तब भी आप trade कर सकते हैं, अगर market नीचे जाता है, आप put में trade लेते हैं, market नीचे जाएगा, तो तब यहाँ पे आपको profit होता है, अगर market उपर जाता है, आप call में trade लेते हैं, तो तब आपको यहाँ प्रोफिट होता है ठीक है दोस्तों लेकिन अगर आपने कोल में ट्रेड लिया है और मार्केट उपर की वजाए नीचे चले गया तो तब आपको यहां पर लोस हो जाएगा ऐसे ही अगर यहां पर पुट में आपने ट्रेड लिया है मार्केट नीचे जा रहा है लेकिन मार्क वोटका इसको बोलते हैं Premium ठीक है यह दोनों का Premium हो गया ये पूट का Premium हो जाता है और ये कॉल मोगत अब किसको हम बोलते है इस चुछ उपन प्राइक करना होता यह यहां पे market के chart को देखते हैं market किस तरह का perform कर रहा है उसके बाद हम यहां पे एक किसी भी option को select करते हैं जैसे हम यहां पे किसी भी option को select करेंगे तो हमें यहां पे एक चीज और देखनी होती है यहां पे अगर आप call के option पे जाते हैं यह वाला जो option है हमारा यह वाला तो इसमे लेकिन दोस्तों अगर आप यहां पे उपर की तरफ जाते हैं यहां पे आपको मिल जाते हैं यहां पे नीचे हो जाता है हमारा इंद मनी इसमें नीचे इंद मनी रहता है इंदमनी ठीक है, मतलब ITM ठीक है, और यहाँ पे उपर रहता है, OTM, और यह सेम मी रहता है, ATM ठीक है, यहाँ पे यह सेम रहता है ATM, Call में भी और put में भी, यहाँ पे दोस्तों आपने चीज द्यान रखने हैं, आपने In-da money में खरीदना है, या फिर out of the money में खरीदने है तो वो चीज़े आपने यहां पर ध्यान रखनी है अगर आपकी समझ में नहीं आ रहा है अभी अच्छे से एक बार देखने में तो आप दुबारे से इस वीडियो को जाके देख सकते हैं आपकी अच्छे से समझ में आ जाएगा ठीक है तो अब दोस्तों हम यहां पर किसी भी एक प्रेमियम को बाई करेंगे जैसे हम एक कोल उप्सन पर जाना है और यहां पर किसी भी एक प्रेमियम को बाई करेंगे हम यहां पर कोल वाले उप्सन पर जाएंगे हमने यहाँ पे यह वाला पेज open हो जाएगा आप यहाँ पे देख सकते हैं ठीक है दोस्तों यह वाला पेज हमारे सामने आ जाएगा तो अब हमें यहाँ पे क्या करना होगा हमें यहाँ पे option मिला हुए delivery और इंट्रडे ठीक है, उपर हमें यहां पर option मिला हुआ, आप यहां पर देख सकते हैं, जो भी हमने यहां पर option select किया 21000 दोसों का call option यह हमें मिल जाएगा, और नीचे हमें यहां पर option मिला हुआ, आप यहां पर देख रहे हैं, यह वाला load wise का, ठीक है यहाँ पर load wise होता है अगर आप यहाँ पर एक load करी देंगे तो 50 quantity आएगा अगर दो load करेंगे फिर यहाँец quantity आएगगा तो इस तरह से यहाँ पर जितनी quantity आप करीदेंगे तो load के एसाब से जाएगा, long strawberry टो जाते यहाँ आपको प्राइड का मिल जाएगा यहाँ पर प्राइस अमया अब यहाँ आप्य आप प्राइड्टाहीप लिएक्समीन मिल जाएगा यहा प्रिय्मिट भी लगा सकते हैं तो आपको option मिल जाएगा यहां पे position पोजिशन के option पे जो भी आपका profit होगा जो भी आपका loss होगा उस सब आपको यहां पे देखने को मिल जाएगा आप यहां पे स्क्रीन पे देख रहे इस तरह का option आपके सामने आ जाएगा आपको live यहां पे देखेगा कि आपको यहां पे profit हो रहा है या फिर loss हो रहा है आप यहां पर minus में है plus में इस सब कुछ आपके यहां पर देखने को मिल जाएगा लेकिन दोस्तों यहां पर यह तरीका होते है option trading करने का अगर आप यहां पर profitable बनना चाहते है तो आप यहां पर एक दिन में तो नहीं बन पाएंगे तो यहां पर आपने धिरे धिरे सीखना होगा candles देखनी होगी आपने यहां पर चार्ट के option पर जाना होगा कि कौनशी candle बन रही है किस तरह की candle बन रही है चार्ट पैटन है जो वो किस तरह का बन रहा है तो यहां पर इसकी पहचान करने होगे और आपने यहां पर अच्छी knowledge लेनी होगी तो तब आप यहां पर अच्छा कासा पैसा कमा पाएंगे ठीक है दूस्तो जो भी मैंने इस वीडियो में आपको बताया आप समझ गए हों से हमारे आने वले इस तरह के यूजपूल वीडियो आगे आपको मिलते रहेंगे तो इस वीडियो में तरह मिलते ने खुड़ों में तब तक लें जेंगे